हेलो एविवन दीपूगे राट में आपका स्वागत है और आज हम खड़े वैगनार सी एंग जी के सामने कुछ ऐसी दिखती है यह सुजुकी की बेजिंग और एक ग्रिल प्रोम में उपर ग्रिल और नीचे ब्लाक में और यह इसके हेडलाइट्स पार्किंग लाइट्स इंडिकेटर और यह फॉब नेम आप अलग से लगवा सकते हैं कुछ ऐसी दिखती है यह 165 एमन को ग्राउंड क्लिरेंस हैस का और कोई बहुत ही प्यारी लगती है यह गड़ी और जान है लोगों की पीछे से इतने बड़े बड़े इसके टेल लाइट इंडिकेटर सुजुकी की बेजिंग और वैगनर आई मांटेट्स टॉप नैम सीन जी वेरियंट और MRF के टायर कितने इंचे 170R1418 और यह वेरियंट है और इस पे उपर प्लास्टिक के वह आता है वील कैप और डोर हेंडल कुछ ऐसी दिखते है इसके अगे कोलते हैं पीछे से कुछ ऐसी दिखती है यह और पीछे उतरने का बटन और पीछे बॉटल होल्डर पीछे से कुछ ऐसी दिखती है यह सीट बेल्ट और इसका कॉक्पिट पुछ ऐसा दिखता है पीछे से एक अगे चलते है और कोई भी पॉकिट होल्डर ने मिलता और यहां पे भी बॉटल होल्डर और फोर्ड चारो दोर में स्पीकर है इसमें चलिए आगे चलते हैं और कोई हम्प नहीं है और नीचे फायर एक्स्टिंगुशर एमर्जंसी के लिए क्योंकि यह से एंजी वेरिंट है और आगे ऑटमेटिक चारो पावर विंडो और कुछ स्पेस और बोटर होल्डर ओर वार्वेम एडजस्मेंट और यह लॉक अनलोक का बटन और यह खूलने का सीट्स कुछ ऐसी है और यह अंदर सलते हैं और यह से फ्यूल चेंज करने का और यहां से फ्यूल चेंज करने का सुरी और यह हाइट नहीं यह आपका लाइट अजस्टिबल और यहां से लाइट जलती है यह कुछ ऐसा दिखता है इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर 180 की टॉप स्पीड और यह इस इवेंट्स और यह नॉर्मल आपको दिन का वो मिलेगा और यह आटोमेटिक आटोमेटिक नहीं है मैनुल एड्जस्टिबल और यह उपर लाइट्स इसमें मिरर मिलता है आपको ड्राइवर साइड टिकेट होल्डर पावर स्टेरिंग है सुजुकी की बैजिंग और फाइब स्पीड मैनूल ट्रांस्मिशन है और यह आपका और इगला बॉक्स और यह आपका और इगला बॉक्स और यह पिछे चलते हैं और इस इंजी विरियंट है तो एक लिए कुछ ऐसा दिखता है इसका टायर साइज सेम टायर साइज में लेगा आपको इसमें अब पीछे पासल ट्रे कर बहुत ही शांदार लगती है गाड़ी और में तिंग फ्यूल दिखाना तो भूले गए फ्यूल दिखाते हैं से इंजी और फ्यूल कंपने फिटेट यहां से भरेगा यह फ्यूल का और यह सी एंजी का और यहां से खुलता है और यह वाइपर सिंगल वाशर के साथ शारे डियूल वाशर के साथ कि अग्यूल के साथ आती है यह सी एंजी में कुछ ऐसी दिखती है यह और वह उपर कुछ भी नहीं आता है ठीक है ना नीचे बना ऐसे है काफी कॉंपेक्ट बना रखी है और यह ज़िए वीडियो अच्छी लगयो तो प्लीज लाइक करना हो सब्स्क्राइब करना कमेंट बॉक्स में बताना हो वैगनार कैसी लगी आपको थैंक्स वाचिंग कर दो